गुड मॉरिंग स्टूडेंट्स इससे पहले आपने स्वरसंदी के पांच वेद पड़े थे अब हम स्वरसंदी की पांच वेदों कहते रिक्त इसके दो वेद हो रहें उसके बारे में बताते हैं पुरो रूप संदी किसे कहते हैं ए या ओ के बाद ए हो तो ए अपने पुरो रूप में चला जाता है वहाँ पुरो रूप संदी होती है जैसे हरे जमा अत्र को जमा अपी को अपी ठीक है यह अपने पुरो रूप में सला गया है यहां भी और यहां भी अगली है परूप संदी कहीं कहीं ए या आ के सामने ए या ओ हो तो ए या आ सामने वाले ए या ओ में मिल जाते हैं वहाँ परूप संदी होती है जैसे साप जमा एरा सपेरा दन्त जमा ओस्ट दन्त ओस्ट देखी साप जमा एरा ये पहले लगू हो जाएगा और ये ए में में जाएगा सपेरा दन्त जमा ओस्ट दन्त ओस्ट मामा जमा एरा ममेरा चाचा जमा एरा चचेरा अब आती है हमारी वेंजन संदी वेंजन संदी किसे कहते हैं इसके नीमों का वर्णन करें सबसे पहले वेंजन संदी किसे कहते हैं पहले सब्द के अंत में वेंजन तथा दूसरे सब्द के प्रारंब में स्वर या वेंजन यानि कोई भी हो चाहिए स्वर हो या वेंजन हो दोनों के आपसी मेल से जो विकार या परिवर्टन होता है वहां वेंजन संधी होती है जैसे दिक जमा गज दिक गज अब यहां कह अहलंत है जितने भी वेंजन है सारे अहलंत मिलेंगे इसका अलब वो सवर रहीत है अब एंजन संधी के निमल लिखित नियम है नमबर एक पहला नियम है वर्ग के पर्थम वेंजन का तृतिये वेंजन में परिवर्थन अब वर्गिये वेंजन कौण कौण से है कैसे में यह वर्गिये वेंजन है यह 25 है इसमें कवर्ग चवर्ग तवर्ग और पवर्ग तो कहते हैं वर्क के पर्थम वेंजन का तृतिय वेंजन में परिवर्थन यानि वर्क का जो पहला वेंजन है वो तीसरे वेंजन में कैसे बतलता है देखिए इनियम बताते हैं आपको यदि पहले सब्द के अंत में किसी वर्क का पर्थम वेंजन यानि पहले सब्द के अंत में क तीसरा चोथा पांचवा मेंजन या ये रे ले वे या कोई भी स्वर हो तो वर्क का पर्थम मेंजन अपने ही वर्क के तिरतिय मेंजन में बदल जाता है हुआ है यानि लख्वाग क्या होजएगा गय। जैका क्या होजएगा जाय को यह रही हुआ हुआ है, यह गय। वाग जमाईश अब यह क्या है कै किसमें बदलेगा गै में तो वाग कैका हो गया गै गै वाग और आगे ए की मात्रा है बड़ी की मात्रा लगेगी ति यह पूरा हो जाएगा वागीश अब जै में ए मिलेगा तो यह पूरा हो जाएगा अजन्त सट जमादर्सन टैका हो जाएगा दै अब सड़ दर्सन देखिए हमने इसको हलंत लगा लिए क्यों क्यों क्या है हमारे पास दै वेंजन है सवर नहीं है इसलिए यह हलंती रहेगा ठीक है सब जमा आचार अब तैका दै दै में जब आ मिलेगा तो सदा चार अब जमा धी पैका बै अब यहां क्या है वेंजन है तो यह पर जाएगा अब धी जगत जमा अंबा तैका दै जग दंबा और उत जमा धार तैका दै उत दार नियम नंबर दो पहले दूसरा नियम कहता है वर्क के पर्थम मेंजन के आगे यानि सामने पहले सब्सक्राइब के अंति मेंजन में बदल जाता है अंति मेंजन यानि नासिक के मेंजन में बदल जाएगा जैसे यहीं इस तरह से अंति मेंजन में बदल जाएगा जैसे वाक जमा में यह अब यहां क्या आगया में तो कैका अड़े kाली हुझा यानि जायगा वाग में जगत जमाना थ्यक क्यह होगा ने सबत जबर जाहेगा जगनाथ चित जमा मैं ये, ते का क्या होगा, ने, चिन मैं, तत जमा मैं ये, ते का क्या होगा, ने, तन मैं नियम नम्बर तीन, तीसरा नियम कहता है, ते दे संबंदी नियम, यानि ते का दे का होता है यदि तै के बाद ले हो तो तै का क्या हो जाएगा ले हो जाएगा यानि पहले सब्द के अंत में तै हो और दूसरे सब्द के प्रारण में ले हो तो तै का ले हो जाएगा तै जैसे उत जमाले तै है आगे ले है तै का ले हो जाएगा उले उत जमालास उलास तत जमालीन तलीन नियम नमबर दो तैदे के नियम चलेगा तैदे के बाद यदि जय या जय हो तो तैदे का जय हो जय होगा तो भी जय होगा और जय होगा तो भी जय होगा पहले सब्सक्राइब में तैदे हो या जय हो और दूसरे सब्सक्राइब में जय सजन उत्जमाजवल विपत जमाजाग अब तैया दै क्या हो गया जै विपत जाल जगत जमाजनी जगत जन्नी नियम नमबर तीसरे नियम कहते है तै के बाद यदी तै या ठै हो तो तै का या डे हो जाता है यानि कि तै के बाद यदि टै होगा तो तै का टै हो जाएगा और तै के बाद यदि दै होगा तो तै का डै हो जाएगा ठीक है यानि पहले सब्द के अंत में तै हो दूसरे सब्द के प्रारम में तै हो तो तै का टै होगा पहले सब्द के अंत में तै हो दूसरे सब्द के प् नीजिन पार्जिन है रच्छमाटिका इसको एसे लिखें या ऐसे लिखें ऑगे जो कि है कि हुआ है जोने पी सब्सक्राइल हो तो तै का चये हो जाता है जैसे उत्जमा स्वास अब तैगा क्या होजेगा चै और सैगा क्या होजेगा चै तो सब्स बने जाएगा उच्छवास सत्जमा सिल तैगा चै और सैगा चै सत्छिल सत्जमा सास्त्र सत्छास्त्र जगत जमा सत्रू जगत छत्रू ठीक है, अगला नियम नमबर 5, तै के बाद यदी चै या छै हो, तो तै का चै हो जाता है, यानि पहले सब्सक्राइब में तै हो, दूसरे सब्सक्राइब में चै या छै हो, तो तै का क्या हो जाएगा, जैसे उत्जमा चारण, उत्चारण, सत्जमा चित, सत्चित, जगत जम नियम नम्बब छे यदि हो तो दो पहले दे है जूर्पन दूसरे سकर से प्रवार्म में हो तो तो 286 तुमासी 2 नियम नमबर चार छह सम्मंधी नियम यानि च्छे वेंजन के कैसे नियम चलते हैं यदि पहले सब्द के अंत में कोई भी स्वर हो और दूसरे सब्द के प्रारण में च्छे वेंजन हो तो संदी होते समय है निक दोनों आपस में मेल होंगे तो उसको संदी कहते हैं संदी होते समय हैं चै से पहले क्या जुड़ जाता है चै जुड़ जाता है जैसे अनू जमाचेद अनुच्छेद वी जमाचेद विच्छेद आ जमाचादन अच्छादन परी जमाचेद परिच्छेद छत्र जमाचाया छत्रत छाया अगला नियम है मारा मैं संबंधी नियम यह क्या कहता है पहले सब्द के अंत में क्या हो मैं हो और दूसरे सब्द के फ्रारम में कोई भी वेंजन हो, यानि मैं क्या तरी कोई भी वेंजन हो, ये रहे लहे सेसे है, इन में से कोई भी वेंजन हो, या वरक का तीसरा था पांच्वा में अजयन हो, ठीक है शम्जमा रक्षाण संभख्षां सम्जमा सयय संसय सम्जमा देश संदिए एहन जमा स्मजमा तोस संदोस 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 याンデन ने बताया था पहले सबत के अंतår मैं हो और दूसरे सबत की प्रारम में कोई भी व्याञ निजिन हो यानि कि मैं का अने कब होता है यदि पहले सब्द के अंत में री रे या से सैसत कौन ध्यान रखना है हो तो और बाद में ने मेंजन हो तो संदी होती समय ने का अने हो जाएगा या तो री हो या रे हो या सैसत कौन हो और बाद में ने चाए दूसरे सब्द के प्रारब में आ अब यहां परि में री है जमागे मान नेह का क्या देगे अने परि मान भर जमान यहां रह रह के बाद नेहें ने नेह का हुझेगा भरण प्रे जमामान री है याने है प्रमान परी जमा नाम री है परिनाम राम जमा आयन ने है राम आयन चीक है और भर जमाने भरन ओके नियम नमबर साथ ये वेंजन संदी का लास नियम है नियम नमबर साथ इसके बाद वेंजन संदी कम्प्लीट हो जाई सै का सै समद नियम सड़क वड़ा सै सट कौन वारे सै में कब बदलता है यदि सै से पहले ए या आ को छोड़कर कोई भी स्वर हो तो सै का सै हो जाता है जै कि यानि पहले सवद के अंत में सड़कवड़ा सओба हो और इससे पहले aggiम को हो चोड़कर कोई भी स्वर हो दूसरे सब के प्राणर्म में यह ऑघ इसस्वर हो और पहले सब्सक्राइब तो यह मनें जाएगा वी सम प्यारी देख्यों आपको वेंजन संदी के सभी नियम हमने विस्तार से पढ़ाए फिर भी कोई समस्च्या हो तो हम आगे से फिर दोबारा से चर्चा करेंगे ओके थैंक यू